टू एरबैक्स इंडिया में बिकने वाली सारी कारों में ज़रूरी होने वाले हैं गवर्मेंट अफ इंडिया ड्राइवर साइड एरबैक के साथ आफ पैसंजर साइड एरबैक को भी मेंडेटरी करने वाली है पैसंजर्स की सेफटी के लिए airbags एक बहुत ही जरूरी फीचर है इंडिया में बहुत सारी car companies अपने cars के cost को cut करने के लिए airbags के फीचर को जिनूर करती है अगर हम बात करें डैटसन रेडिगो car की तो इस car में सिर्फ आपको driver side airbag ही देखने को मिलते हैं reverse parking sensors, speed alert system और seat belt reminder ये सारे features भी driver side airbag के साथ compulsory किये गए थे अब यहाँ पर आपको ये बता दें कि ये सारे features एक low cost features है इन सारे features को देने में companies को उतना खर्च नहीं करना पड़ता है Road Ministry ने passenger side airbag को compulsory करने पर अपना काम शुरू कर दिया है आने वाले कुछ समय में इस चीज को लेकर official achievement भी जारी होने वाले है आप भी expect कर सकते हैं कि one year का time car companies को दिया जाए ताकि वो driver side airbag के साथ साथ passenger side airbag को भी अपनी कार्स में introduce कर सके है Alto 800 ये कार इंडिया की highest sharing कार्स में गिनी जाती है इस कार के base variant में माज़सुल की shift driver side airbag को अफर करती है Alto 800 के साथ एस्प्रेसो के base variant में passenger side airbags optional है एस्प्रेसो को crash test में zero star rating मिली थी एस्प्रेसो, Alto और डार्सन रेडियो यसी कारों के मुकाबले कुछ कारे इंडिया में ऐसी भी है जो की six airbags को अफर करती है Ford Figo, All New i20 और Mahindra SUV 3 डेवलो ये कुछ ऐसी कारे हैं जो की six airbags के साथ आती है इन तीन कारों के साथ ये कुछ कारे भी हैं जो की six airbags के साथ आती है इन में SUV 5 डेवलो, MG Hector और Harley में लॉंच हुई Innova के star test drift का नाम सामिल है इसके साथ six airbags को Tata Harrier भी ओफर करती है तो आने वाले कुछ समय में आपको इंडिया में बिकने वाली सस्ती कारों में भी two airbags दिखने को मिलने वाले हैं और टो 800, रेनो कुईट, डैसन रेडिगो और एस फिरसो ये कुछ इंडिया की popular cheap cars हैं जिनके सारे variants आगे चल कर two airbags के साथ अपडेट होने वाले हैं तो government के इस new two airbags के policy के बारे में आपके क्या thoughts हैं ये हमें comment करकर ज़रूर बताएं और दोस्तों ऐसन ये और अपडेट के लिए प्लीज हमारे चैनल को सब्स्राइब करना न भूलें